फर्स्ट फेब को आने वाला है बजट एंड यूजुअली बजट में हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि एक बड़ा मूव हमारे लिए वेट कर सकता है, जिसको अगर हमने कैप्चर किया तो बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। इसी के चलते बहुत सारी स्ट्रैटेजीज आज के दिन सोशल मीडिया पे स्प्रेड हो रही है। अगर हम उन सभी स्ट्रैटेजीज को कंबाइन करें और सिंपल सी strategy निकालने की कोशिश करें तो दो मेन स्ट्रैटेजीज है जो घुमा फिरा के आप तक पहुंचाई जा रही है। आज हम क्या करेंगे, उन्हीं दो strategy को बैक टेस्ट करके देखेंगे और यह पता करेंगे कि क्या एक्चुअली हमें उन strategy को यूज करने में प्रॉफिट होता पास्ट में या फिर आपको होता लॉस। इन strategy में आपसे कमिटमेंट किया जा रहा है कि आपका पैसा डबल तो होगा ही सही, मतलब 100% रिटर्न तो आपको मिल ही जाएंगे, 10 गुना तक के भी रिटर्न्स आपको मिल सकते हैं। क्या एक्चुअली में मिले थे पास्ट में? Let's study. By the way, इस वीडियो में हम लोग strategy को भी समझेंगे, strategy के बेसिक को भी समझेंगे, उसे पास्ट में टेस्ट करके भी देखेंगे। तो एक कंप्लीट एग्जॉस्टिव वीडियो होने वाला है जिसमें काफी कुछ एजुकेशन आपके लिए भरी पड़ी है, इसलिए इस वीडियो को अभी से ही लाइक कर दीजिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कौन सी strategy की बात करी जा रही है, उसके पीछे की साइकोलॉजी समझते हैं। आपको और हमें यह पता है कि एक्सपायरी के दिन पे एक बड़ा मूव आता है, चाहे वो ऊपर की साइड आए चाहे नीचे की साइड आए, पर एक बड़ा मूव शायद हमारे लिए वेट कर रहा होता है, ये हमें पास ने बताया। तो फिर आप एक काम करिए, आप कॉल भी बाय कर लीजिए, पुट भी बाय कर लीजिए। जब आप कॉल और पुट दोनों बाय कर लोगे, सबसे पहले यहां पे आपको कैपिटल कुछ भी नहीं लगेगी, मतलब 15 से बीस हजार रुपए में आराम से आप दोनों कॉल और पुट को बाय कर सकते हो। इवन अगर आप छोटे प्लेयर हो तो आप आराम से इस strategy को अप्लाई कर पाओगे। ये आपको बोला जाता है, बेचा जाता है, इसलिए मैं आपको एग्जैक्टली सेम पॉइंटर्स को ध्यान में रखते हुए चीजों को समझा रहा हूं। तो पहला, आपको कैपिटल कम रिक्वायर्ड है क्योंकि आप ऑप्शन बाय कर रहे हो। आपने कॉल भी बाय कर लिया, पुट भी बाय कर लिया, आपका मैक्सिमम लॉस पहले से डिफाइन हो चुका है, कितना आपको मैक्सिमम लॉस होगा। अब अगर मार्केट चाहे ऊपर चाहे नीचे बहुत ज्यादा बढ़ जाता है या टूट जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा, because दोनों साइड के आपने ऑप्शंस बाय कर रखे हैं। इसी strategy को अगर हम टेक्निकल लैंग्वेज में बात करें तो कहा जाता है लॉन्ग स्ट्रैडल। सिर्फ इतना सा पॉइंट होता है, जब भी आप स्ट्रैडल बनाते हो आप एट the money options को बाय और दोनों की दोनों साइड को बाय करते हो, पुट को भी और कॉल को भी। अब एट the money का मतलब क्या होता है, जहां पे मार्केट आज के दिन चल रहा है उसी के आसपास के प्राइस को, मतलब अगर मार्केट चल रहा है राउंड फिगर में तो एग्जैक्टली सेम प्राइस के आप ध्यान रखते हो कॉल और पुट और दोनों को बाय कर लेते हो। यहां पे समझते एग्जाम्पल से, अभी रफली मार्केट चल रहा है 21,700 के आसपास का, तो आपने 21,700 का कॉल भी बाय कर लिया और पुट भी बाय कर लिया, ये आपके लिए बन गया है लॉन्ग स्ट्रैडल। यहां पे आपको टोटल मार्जिन रिक्वायर्ड होगा सिर्फ और सिर्फ 17,200 रुपए के आसपास का, जो आपके लिए एक बहुत छोटा फिगर हो जाता है। अब यहां पे आपको प्रॉफिट क्या होगा, प्रॉफिट होगा अगर मार्केट 21,356 के नीचे चले जाए या फिर 22,044 के ऊपर चले जाए, मतलब जैसे ही मार्केट में 1.6% से ऊपर का आपको प्रॉफिट होता है वो आपको यहां पे अच्छा खासा प्रॉफिट होता जाएगा। बस आपको 1.6% के ऊपर का मूव देना है। ये कंप्लीट यहां पे आपके लिए चार्ट बना हुआ है। यहां पे आपने देखा कि रफली आपको 17,200 रुपए का प्रीमियम लग रहा है, मतलब टोटल प्राइस की बात करोगे तो 344 रुपीस लग रहे हैं एट the money बनाने में।
क्योंकि एट दी मनी बनाना कई बार कॉस्टली होता है तो कुछ लोग कहते हैं आप एट दी मनी मत बनाओ, पर आउट ऑफ दी मनी जाके कॉल और पुट दोनों बाय कर लो। इस केसेस में आप बनाते हो लॉन्ग स्ट्रैंगल, जहां पे आपने छोटा सा आउट ऑफ दी मनी जाके 21,500 का पुट बाय कर लिया, 21,900 का कॉल बाय कर लिया। टोटल कॉस्ट आपकी अब सिर्फ रह जाती है 178 रुपीस और यहां पे आपकी ऑब्वियसली मार्जिन रिक्वायर्ड आ चुका है सिर्फ 8,900 रुपीस का, जो कंपैरेटिवली कम हो गया। पर इस सिचुएशन में आपको 1.7 से 1.8% के ऊपर का मूव चाहिए, तभी आप प्रॉफिट में आ पाओगे। ये बन गया इसका पे ऑफ चार्ट। यहां पे आप देख सकते हो नीचे की साइड आपका लॉस काफी लिमिट हो गया है। तो ये है दो मेन strategy जो आपको बेची जा रही है। अब हम चलते हैं पास्ट में, पिछले साल में देखते हैं कि अगर 1 फरवरी को, यहां पे मैंने 1 फरवरी आपके लिए मेंशन कर दिया है, अगर 1 फेब 2023 में आपने सेम strategy अप्लाई करी होती, एक्सपायरी वहां पे सेकंड फेब की है तो अगले ही दिन की एक्सपायरी है, तो हम इमीडिएट एक्सपायरी वाला भी ऑप्शन ले लेते हैं ताकि यहां पे हमें बड़ा मूव मिल सके। कॉल और पुट हमें दोनों बाय करने हैं। मार्केट चल रहा था रफली 17,800 के आसपास का। अगर मैंने यहां का 10 लॉट का कॉल बाय करा, इन दी सेम वे मैंने 17,800 के 10 लॉट का पुट बाय करा, दोनों मैंने कॉल और पुट बाय कर लिया, तो ये मेरी कंप्लीट पोजीशन यहां पे बन चुकी है। 10-10 लॉट में मैंने काम किया है। कैसा होता है मार्केट में, चलिए पता करते हैं। अगर मार्केट में आधी घंटा निकल जाता तो आधी घंटे बाद मुझे दस हजार रुपए का लॉस हो रहा होता। एक और आधी घंटा निकालते हैं, आपका लॉस बढ़ के हो जाता 15,775 रुपीस का। एक और हम आधी घंटा निकालते हैं, हमारा लॉस पहुंच जाता 17,100 पे। आधी घंटा और निकलने के बाद आपका लॉस होता है 22,850 रुपीस पे। फिर आधी घंटा और निकल गया, रफली आप पौने बारह बजे तक पहुंच चुके हैं, यहां पे आपका लॉस हो गया है 30,000 रुपीस का। आधी घंटा और निकालते आपका लॉस हो चुका है 32,000 का। आधी घंटा और निकालते 35,000 का लॉस। यहां पे आप देख सकते हो कि मार्केट यहां पे थोड़ा थोड़ा बढ़ भी रहा है, थोड़ा मूव भी कर रहा है, पर बिकॉज जैसे जैसे बजट निकलता जाएगा, देखिए बजट एक इवेंट है, उस इवेंट की रिस्क के लिए आपका आईवी बढ़ा हुआ होता है। जैसे ही वो इवेंट की रिस्क कम होती हुई दिखेगी वैसे ही आईवी रिड्यूस होगा और आपके ऑप्शंस के प्रीमियम गलेंगे। यहां पे आपका 40,000 का लॉस हो चुका है सवा एक बजे तक का। नेक्स्ट हम चेकआउट करते हैं, 50,000 तक का लॉस हो गया है पौने दो बजे तक का। नेक्स्ट आधी घंटा और बढ़ाते हैं, 45,000 के आप लॉस में हो। आधी घंटा और बढ़ाते हैं, अचानक से आप पौने तीन बजे 40,000 रुपीस के प्रॉफिट में आ चुके हो। अगर आपने इस प्रॉफिट को इमीडिएटली दिखते ही बुक कर लिया, इट्स एब्सोल्युटली ओके. पर अगर आप 15 मिनट और रुक जाते हो तो आपका प्रॉफिट रिड्यूस होकर जाता है 5300। 15 मिनट और रुक जाते हो तो आपका लॉस हो जाता है 39,700 का। यूजुअली हम इस strategy को पूरे दिन के लिए अप्लाई करते हैं, तो आप देख सकते हो क्या होने वाला है। तीन बज के अट्ठारह मिनट पे आपको रफली 38,500 का लॉस है, 19 मिनट पे भी लॉस है, 20 पे भी लॉस है, 21 पे भी लॉस है, 22 पे आप चेकआउट कर सकते हो क्या है, 23 पे आप चेकआउट कर सकते हो लॉस है, चौबीस पे आपका लॉस है। अगर मैं इसको पांच मिनट से बढ़ा दूं, इवन साढ़े तीन बजे भी आपकी पोजीशन पच्चीस हजार रुपए के लॉस में होती। मतलब पूरे दिन में रफली पांच, साढ़े पांच, छह घंटे के ट्रेडिंग सेशन में मात्र आपका पंद्रह बीस मिनट का ऐसा टाइम होता है जहां पे आपकी पोजीशन थोड़ी सी प्रॉफिट में आती है, पर यहां पे आपकी मैक्स लॉस जो आपने लगा रखा है वो वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड है। तो आप चाहोगे कि ऐसा तो नहीं होगा कि आप एक लाख चालीस हजार रुपए लगा के बीस हजार रुपए के या तीस हजार या चालीस हजार रुपए के प्रॉफिट के लिए काम करोगे। आप ही एक्सपेक्ट करोगे एटलीस्ट आपका पैसा डबल तो होना ही चाहिए, क्योंकि यहां पे आपका लॉस हो रहा है और यही आपका माइंडसेट है। अगर आप डबल छोड़िए फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट के लिए भी काम कर रहे होते तो ओवरऑल आपको लॉस में उठना पड़ता ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। एक साल और पहले चलते हैं और strategy को चेकआउट करते हैं। बाय the way, अगर आपको एट द मनी में लॉस हो रहा है तो आउट ऑफ द मनी में तो हंड्रेड परसेंट लॉस होगा। मतलब जैसे आप आउट ऑफ द मनी जाते हो आपको जो मोमेंटम चाहिए होता है पर्टिकुलर डे में वो और ज्यादा बढ़ जाता है, तो ऑब्वियसली आपको वहां पे तो लॉस होगा ही सही। पर अब हम चलते एक साल पहले और चेकआउट करते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू में क्या होता। यहां पे मैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू फर्स्ट फेब का डेटा आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं। उसको हम स्टडी करने वाले हैं कि क्या हमें लास्ट टू लास्ट ईयर में प्रॉफिट होता या नहीं होता। देखिए, मैं ये नहीं कह रहा कि ये strategy कभी काम नहीं करेगी, पर कितनी प्रोबेबिलिटी है वो आपको पता होना चाहिए। किस प्रोबेबिलिटी और किस रिस्क से आप काम कर रहे हो आपको पता होना चाहिए। कई बार क्या होता है, हम लोग कोई strategy को अप्लाई करते हैं सिर्फ एक साल और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि उसी साल मुझे प्रॉफिट होना चाहिए। एक बार मेरे को प्रॉफिट नहीं हुआ तो हम उस strategy को छोड़ देते हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आपको प्रॉफिट नहीं हुआ था, ट्वेंटी ट्वेंटी टू में अगर आप चेकआउट करोगे तो एट द मनी, पहले मैं पुराने हमारे जितने भी ऑप्शन है उनको हटा देता हूं, अब मैं एट द मनी चल जाता हूं। रफली मेरा प्राइस आएगा एट द मनी सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। यहां के मैंने दस लॉट बाय कर लिए कॉल और दस लॉट बाय कर लिए मैंने पुट, ठीक है, दोनों मैंने बाय कर लिया। ये मेरी पोजीशन यहाँ पे खड़ी हो गई है। Two lakh twenty one thousand rupees का मुझे टोटल लॉस हो सकता है। ये है मेरी रेंज जिसके बाहर मुझे प्रॉफिट होगा। ये कंप्लीट ग्राफ आपके सामने चल रहा है। नौ बज के सोलह मिनट पे आपने इमीडिएटली पोजीशन बना दी। आधे घंटे बाद आपको अट्ठारह सौ रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। फिर आधे घंटे बाद आप यहाँ पे चेकआउट करते रहिएगा, आपको फोर्टीन थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है, विच इज गुड. छह हजार रुपए का प्रॉफिट, पांच हजार रुपए का प्रॉफिट, पच्चीस रुपए का लॉस, विच इज ओके. सवा बारह तक आपको चार हजार चार सौ रुपए का लॉस हो रहा है। फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज के लॉस पे आप पहुंच चुके हो पौने एक तक। एक बज के पंद्रह मिनट पे थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज का आपको लॉस हो रहा है। फिर आपका लॉस बढ़ के हो गया है सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज, ऑलमोस्ट पौने दो बजे के आसपास। सवा दो बजे आपका लॉस हो चुका है सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का। पौने तीन बजे आपका लॉस हो गया है seventy two thousand five hundred rupees के आसपास का। थ्री सिक्सटीन पे आपका लॉस हो गया है eighty three thousand eight hundred rupees का। पांच मिनट और बढ़ाते हैं, आपका लॉस अभी भी एटी थ्री थाउजेंड रुपीज का है। आप रफली क्लोजिंग करोगे एटी फाइव थाउजेंड रुपीज के लॉस के साथ ट्वेंटी ट्वेंटी टू में भी। मतलब पिछले दो सालों में बैक टू बैक ये strategy काम नहीं करी थी। एक और साल टेस्ट करते हैं, क्योंकि इसके पहले वाले साल में मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आपको एक मोमेंटम भी मिला था, तो हम कैसे आपको प्रॉफिट होता है उस चीज को भी चेकआउट करते हैं और क्या प्रॉफिट होता भी है या नहीं वो भी आपको चेकआउट करना जरूरी है। तो हम चल जाते हैं फेब में और फर्स्ट फेब हमारे लिए खुल गया है ट्वेंटी ट्वेंटी वन का डेटा।
देखिए, मैं यहां पे बिल्कुल भी बायस आपके सामने नहीं रख रहा हूं। मैं कंप्लीट डेटा आपको पिछले तीन साल, चार साल जितने आप बोलोगे उस पर टेस्ट करेंगे, फिर आप डिसाइड कर सकते हो कि क्या आपको ये strategy यूज करनी है या फिर इस strategy से आपको बचना है। देखिए, मुझे नहीं पता आपके लिए क्या माइंडसेट है, आप किस strategy से काम कर सकते हो, पर मेरा काम यह होता है कि प्रॉपर विदाउट एनी बायसनेस आपके सामने चीजों को प्रेजेंट करना। पुराने डेटा को रिमूव करते हैं, इस समय देखते हैं मार्केट क्या चल रहा था। मार्केट चल रहा था 13,750 के आसपास का, तो यहां के मैंने 10 लॉट कॉल भी बाय कर लिए, 10 लॉट पुट भी बाय कर लिए। बाय the way ऐसे देख के लगता होगा ना 13,750, काश मार्केट एक बार वापस से मिल जाए। होता है ऐसा मार्केट में फोमो, कोई टेंशन की बात नहीं, पर अगर अभी तक भी आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Absolutely free of cost open करना आपके लिए डीमैट अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। mutual funds में हमारी टीम की हेल्प चाहिए तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहां पे आपकी टोटल कॉस्ट आ रही है थ्री लाख फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज का, और किस प्राइस के ऊपर या फिर नीचे आपको प्रॉफिट होगा वो यहां पे मेंशन हो गया है। आपने पोजीशन बना ली मार्केट के पहले ही मिनट पे, आपको यहां पे प्रॉफिट नहीं लॉस हो रहा है स्टार्टिंग आधे घंटे के बाद बारह सौ रुपए का, दस हजार रुपए का लॉस। रफली आप पहुंच चुके हो टेन फोर्टी सिक्स पीएम पे और यहां पे आपका लॉस हो गया है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज का, which is okay. Thirteen thousand का लॉस, नेक्स्ट अभी भी थर्टीन थाउजेंड का लॉस चल रहा है। सवा बारह बजे आपका लॉस हो गया है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का। पौने एक बजे आपका लॉस हो गया है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज का। अभी आपका अचानक से सवा एक बजे प्रॉफिट हो चुका है एटीन थाउजेंड रुपीज का। पौने दो बजे आपको प्रॉफिट हो गया है सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज का। सवा दो बजे आपका प्रॉफिट बढ़ के हो जाता था थर्टी थाउजेंड रुपीज के आसपास का। अब आया है आपको एक्चुअल मजा। रफली पौने तीन बजे आपका प्रॉफिट हो रहा था one lakh twenty five thousand rupees का। सवा तीन बजे आपको एक लाख चौदह हजार रुपए का प्रॉफिट हो रहा था, उसको आप बढ़ाते हो one lakh twenty five thousand rupees, one lakh forty seven thousand rupees. अगर मैं यहां पे एक एक मिनट और आगे बढ़ाऊं तो आप देख सकते हो रफली आप डेढ़ लाख रुपए के आसपास तक का प्रॉफिट यहां पे आपको हो जाता 2021 में। मतलब जब हम पिछले तीन साल के डेटा को चेक करते हैं तो दो साल आपकी ये strategy काम नहीं करी है और एक साल आपकी ये strategy काम करी है। ये हुआ है आपके पिछले तीन साल की टेस्टिंग। तो क्या आप रेडी हो कि इस साल आपको strategy में लॉस हो जाए, अगले साल फिर से लॉस हो जाए और फिर आपको प्रॉफिट हो, तो क्या आपका माइंडसेट तीन साल तक लॉस लेने या दो साल तक का लॉस लेने या तीन साल में एक साल में प्रॉफिट हो, दो साल लॉस हो, या चार साल में जब आप चेक करोगे तो तीन साल में आपको लॉस और एक साल में प्रॉफिट हो, क्या ये चीज आपकी strategy अलाउ करती है, आपका माइंडसेट अलाउ करती है? तब तो शायद ये strategy में आपका काम हो सकता है। पर फिर भी अगर आप रैंडमली ये सोच रहे हो कि आपका पैसा डबल होगा या दस गुना होगा, नहीं हुआ है पिछले तीनों के तीन साल में। यहां पे भी आपका टोटल मैक्सिमम लॉस हो सकता था तीन लाख पंद्रह हजार का और प्रॉफिट आया है डेढ़ लाख रुपए का, मतलब फिफ्टी परसेंट के आसपास का प्रॉफिट आया है। वो आपका मैक्सिमम बेस्ट के सिनेरियो हो जाता है पिछले तीन साल में।
इसीलिए रैंडमली किसी भी चीज को सोशल मीडिया पे देख के जहां पे आपको बताया गया है कि आपको मिलेगा जब सीधा दस गुना मिलेगा और गया तो क्या हो गया, सौ रुपए तो गए और आएंगे तो हजार आएंगे, मत मानना। क्या है result? पिछले तीन के तीन साल में देख लिया, मैक्सिमम प्रॉफिट फिफ्टी परसेंट का, लॉस आपको बैक टू बैक पिछले दो सालों में हुआ था, बाकी आप बेटर जज हो। क्या इससे बेटर कोई strategy हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। अगर आप चाहते हो कि इससे बेटर strategy क्या हो सकती है और किस तरीके से हम काम कर सकते हैं एक्चुअली ऑप्शन बाइंग के साथ ही बजट वाले दिन, तो मुझे कमेंट करिए। अगर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपको वो वीडियो चाहिए तो कल हम वो वीडियो बना के आपको बताने की कोशिश करेंगे। पर इस वीडियो को तब तक अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि मुझे पता चले कि ऐसे एजुकेशनल वीडियोस में भी आपको मजा आता है। See you very soon.